नमस्कार, मन्मन्तरी में आपका स्वागत है मैं हूँ पंकेट पचवरी, बजट का काउंडाउं शुरू हो गया है और अलग-अलग इंदस्ट्री, अलग-अलग सेक्टर्स की लोग जो है वित मंत्री को बजट के बारे में अपनी अपिक्षाएं, अपनी उम्मीदें जो हैं वो लिख करके दे रहे हैं, बहस चल रही है और उनसे मंत्रणाय हो रही है आज हम उठाएंगे इस बारे में कि IT सेक्टर या ICT जिसे अखर हम बोलें तो उस सेक्टर की बजट से क्या पेक्षाएं हैं और पिछले साल सेक्टर ने कैसा प्रदेशन किया है, क्या क्या हासिल किया जा सकता है इस समय में जब दुनिया में मंदी के असर धेडिरे खत्म हो रहे हैं और हिंदुस्तान में खासकर जो है एक बार हमारी अर्थ फ्यरस्ता एक बार फिर से तेजी पकट रही है और हमारे साथ बात करने के लिए दो खास मेहमान यहां पर मौझूद हैं प्रदीप गुपता जो की चेर्मेन हैं साबर मीडिया इंडिया के और साथ ही टी आईए के भी प्रेसिडेंट है और कृष्ट महलोत्रा जो की इसकी डिरेक्टर हैं के पीमजी के अगर करें हम कुछ आकड़ों से अगर देखें हिंदुस्तान के अगर आकड़ों देखें तो साइबर डाटा क्वेस्ट के जो आकड़े बताते हैं हमें कि हमारी जो डोमेस्टिक आईटी इंडस्ट्री है वो 25 बिलियन के आसपास थी आईटी एक्सपोर्ट 52 बिलियन के आ आसपास देखें आप उसे तो टोटल ICT का मार्केट जो है वो 129 बिलियन डॉलर के आसपास हिंदुस्तान का है जो हमारी कुल GDP का 11 फीजती जो है वो कुल जमा में बनता है दुनिया से अगर इसको लगाएं तो अभी भी हम बहुत चोटा हमारा हिस्सा उसमें अभी भी है और अभी भी हिंदुस्तान जो है उसमें बहुत ज्यादा आगे बढ़ने की सम्दा है अगर हम 2011 को उठाकर देखते हैं तो इस 2011 में कौन से शित्र हैं जिस पर हमको ध्यान दे सकता है तो यह खराब साल जो रहा यह तो एक जो एक इंटरनेशनल मंदी थी उसकी वज़े से रहा लेकिन उसमें भी अगर हम साथ प्रतिशत की हमारी ग्रोथ रही है तो बहुत अच्छी बात है तो वो एक स्ट्रेंग्ट दर्शाती है डोमेस्टिक मार्केट जो था वो ह इस तरह से इस ग्रोथ को कायम रखा जाए और कैसे इसको और बढ़ाया जाए क्योंकि जैसे जैसे यूरोप के मार्केट्स और अमेरिकन मार्केट्स उपर आ रहे हैं तो आउट्सोर्सिंग और आई-टी रिक्वार्मेंट वो एक दफा फिर बढ़ने वाली है यहां पर ड गाओं गाओं में पहुँच रहा है तो उसके अंदर भी बहुत अच्छी ग्रोथ होगी तो अब हमें एक तरह से अब हमें मैनेज करना है यह जो पूरी ग्रोथ अब आने वाली है उसको हम किस तरह से बढ़ियार तरीके से मैनेज कर से